नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज आपको deled second semester के मैथ जो मैंने सीरीज चलाई हुई है उसके अंतर्गत आपको चैप्टर नंबर थ्री देखने के लिए मिलेगा। इससे पहले मैंने चैप्टर वन और टू आपको कम्प्लीटली करा दिए हैं, उसके सभी एग्जाम्पल्स आपको समझाए हुए हैं। उसके बाद आपको सभी एक्सरसाइज के उसके क्वेश्चंस को मैंने डिटेल में डिस्कस करा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जा कर के चैनल की प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको बनी हुई, वहाँ पे deled second semester math के नाम से, तो वहाँ से जा कर के आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं, सभी क्रम से वीडियो आपको मिल जाएंगे। और इसका ये भी मैं प्लेलिस्ट में आपको ऐड कर दूंगा। तो ये वीडियोस जो आने वाले हैं वो भी आपको जो प्रीवियस में आपके जितने भी वीडियो जा चुके हैं उनको भी आप वहाँ से आसानी से चेकआउट कर सकते हैं, उन्हें देख सकते हैं। और हमारे चैनल का नाम है बेसिक टू टॉप स्टडी, आप यूट्यूब में जा कर के सर्च कर सकते हैं और वहाँ से जा कर के हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियो आज तक अपलोड हुए हैं उनको आप आसानी से देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको कंपटीशन से रिलेटेड भी आपके वीडियोस कराए हैं, उसमें आपको काफ़ी टॉपिक्स मिल जाएंगे, number system, average, H C F, L C M, percentage और काफ़ी आप देख सकते हैं वहाँ जा कर के, ठीक है। यहाँ पर हम इस चैप्टर के अंतर्गत आपको सिखाएंगे कि सजातीय और विजातीय व्यंजक क्या होते हैं, इनके बारे में मैं सिखाऊंगा। उसके बाद आपको इनको, इनके जोड़ कैसे करने हैं, इनके घटाना कैसे है इनको, ये इस टॉपिक के अंतर्गत बताया गया है। तो understanding of the homogeneous and heterogeneous expressions and addition subtraction on its, और इनके हम एडिशन और सब्सट्रैक्शन को जानेंगे, ठीक है। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखेंगे पहले सजातीय व्यंजक क्या है, तो सजातीय व्यंजक के अंतर्गत क्या आते हैं, किस प्रकार से हम इनको पहचान सकते हैं, वो यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। तो होमोजीनियस एक्सप्रेशंस इसमें देखेंगे, देखिए एक ऐसा बहुपद व्यंजक जिसमें केवल एक चर हो, यानी या तो उसमें एक्स चर हो या उसमें वाई चर हो, ये दोनों चर नहीं आ सकते, एक साथ नहीं आ सकते, अलग-अलग होंगे, तो वो आपका सजातीय व्यंजक कहलाएगा। ऐसे बहुपद व्यंजक में दूसरा चर नहीं होता है। इन्होंने कहा या तो भाई एक्स का मान लिया जाएगा या वाई चर होगा, पर इसमें कोई दोनों चर एक साथ नहीं आ सकते। ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो जब भी आपको अगर डेफिनेशन उसमें क्वेश्चन कर लिया जाए कि सजातीय व्यंजक क्या होते हैं, यानी कि हमें एग्जाम्पल्स बताइए, तो आप उसमें लिख सकते हैं एक ऐसा व्यंजक जिसमें केवल एक ही चर हो तो वो सजातीय व्यंजक कहलाएगा। उसके बाद आप एग्जाम्पल्स दे सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो एग्जाम्पल्स दिया गया है उसे लिखा हुआ है five x square plus three x minus का सेवन बराबर जीरो। इसी प्रकार से आप और भी एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। जैसे मान ले मान लीजिए मैंने लिखा एक्स माइनस फाइव बराबर जीरो, ये भी एक सजातीय व्यंजक है।
इसी प्रकार से हम और भी एग्जाम्पल्स को लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा एक्स स्क्वायर माइनस नाइन बराबर जीरो, ये भी एक सजातीय व्यंजक होगा। क्यों? क्योंकि हमने इसमें एक्स का प्रयोग करा है, किसी अन्य चर का प्रयोग हमने नहीं करा है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। वैसे आप आसानी से इसको समझ गए होंगे, क्योंकि मैं यहाँ पे डिटेल में इसीलिए डिस्कस कराता हूँ ताकि आपके कोई भी डाउट ना रहे। यहाँ पर हम विजातीय व्यंजक के बारे में जानेंगे, हेट्रोजीनियस के बारे में जानेंगे कि क्या होते हैं। ऐसे बहुपद व्यंजक जिनमें अलग अलग चर हों वे बेजातीय व्यंजक कहलाएंगे। जैसे ऐसे इसे नाइन एक्स प्लस सेवन लिखा हुआ है, इसमें बाई का प्रयोग करा गया है, अलग अलग दोनों का प्रयोग करा गया है, तो ये विजातीय व्यंजक होते हैं। अब सजातीय व्यंजकों को आप कैसे जोड़ सकते हैं, तो उसके बारे में यहाँ बताया गया है, दो या दो से अधिक सजातीय व्यंजकों को जोड़ने से पहले व्यंजकों के चिन्ह चिन्ह सहित घातों को बढ़ते हुए या घटते हुए में एक दूसरे के नीचे लिख लेते हैं। देखो जैसे एक्स स्क्वायर का पद है तो एक्स स्क्वायर का पद उसके नीचे लिख देंगे, एक्स का पद है तो एक्स का पद उसके नीचे लिख देंगे, अगर अचर पद है तो अचर पद उसके नीचे लिख देंगे। इस तरीके से ये बता रहा है। फिर उनके गुणांकों के चिन्हों को सहित साथ उनको जोड़ देते हैं और अभीष्ट योग हमको प्राप्त हो जाता है, उनके चिन्हों के साथ उन्हें हम जोड़ देते हैं। एग्जाम्पल्स के लिए इन्होंने देखिए बताया गया है यहाँ पे कि seven x square plus two x plus five and seven x square plus two x plus five वाला एक व्यंजक है और यहाँ पर एक x square plus two x plus seven वाला व्यंजक है। तो देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर के नीचे हमने एक्स स्क्वायर को रखा है, यहाँ एक्स के नीचे एक्स के पद को रखा है और अचर के नीचे अचर के पद को रखा है। तब हमें इनको जोड़ना है। अब देखो इन्हें आसानी से हम जोड़ सकते हैं। कैसे, सात, ये पाँच और सात कितना हो गया, ये बारह हो गया, पाँच और सात बारह हो गया तो बारह लिख दिया हमने यहाँ पे। और यहाँ पर टू एक्स टू एक्स बराबर फोर एक्स हो गया तो फोर एक्स लिख दिया। और यहाँ पर हमने सेवन एक्स और एक एक्स था तो एट एक्स लिख दिया, तो एट एक्स नीचे हमने लिख दिया। इसके बाद घटाने की बात आ जा रही है, तो यहाँ पर देखिए इनको हम घटाएंगे कैसे, तो सर्वप्रथम व्यंजकों को चर के घटते आ, मतलब चर के घटते हुए घातों के क्रम में लिख लेते हैं। व्यंजक को घटाना होता है, उनके गुणांकों के चिन्ह बदल देते हैं। अब हमने कहा कि इस तरीके से आप उसे अरेंज कर लीजिए कि किस चर का पद किस चर के नीचे आ रहा है वो हम यहाँ पे लिख लेंगे, उसके बाद उन्हें आसानी से घटा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल्स के जरिए से आप समझ सकते हैं। यहाँ पे four x square plus seven x plus twelve, यहाँ पे लिखा हुआ है two x square plus six x plus five. तो यही चीज़ है यहाँ पे हमने देखिए X square के नीचे एक्स स्क्वायर का पद, एक्स के नीचे एक्स का पद और अचर के नीचे अचर का पद लिखा हुआ है। यहाँ पे मतलब हमने सभी इनके अंश लिखे हुए हैं। अब यहाँ पे घटाने के लिए हमें नीचे वाले के सभी के साथ माइनस का साइन लगा देना है, माइनस के साइन के साथ रिप्लेस कर देने हैं इनको घटाने के लिए। तो देखिए बारह में से पाँच गया तो सात बच गया, और फिर सेवन एक्स में से सिक्स एक्स गया तो एक एक्स बच गया, और यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर में से टू एक्स स्क्वायर गया तो टू एक्स स्क्वायर बच गया। तो इस तरीके से आप इन्हें कर सकते हैं। अब विजातीय व्यंजकों को जोड़ना किस तरीके से हम इन्हें जोड़ सकते हैं, तो देखिए इनके जो ब्याज विजातीय व्यंजक होते हैं, विजातीय व्यंजकों को जोड़ने के लिए क्या करते हैं हम, विजातीय व्यंजकों को अगर हमें जोड़ना है तो यहाँ पर हम विजातीय व्यंजकों के बारे में जान लेंगे। देखिए तो यहाँ पर क्या करते हैं, एक दूसरे के नीचे इन्हें लिख लेते हैं और फिर उनके जो गुणांक, उनके जो साइन होते हैं उनके साथ उन्हें जोड़ देते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक व्यंजक दिया गया है ये वाला, और ये व्यंजक दिया गया है। तो देखिए एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर का कोई पद है ही नहीं जो हम लिखेंगे। इसी प्रकार के एक्स के नीचे कोई पद नहीं है तो एक्स का भी पद नहीं लिखेंगे। अब जो चर है, चर के नीचे एक हमें चर मिल रहा है इसमें, तो हमने चर लिख दिया इसके नीचे, प्लस में वाई स्क्वायर लिख दिया। इसके बाद आप देखेंगे तो इन्हें हमने सीधा सीधा ये सेवन एक्स स्क्वायर ही आ जाएगा, ये थ्री एक्स थ्री एक्स ही आ जाएगा, और ये नाइन नाइन कितना हो गया तो ये आपका एटीन हो गया, तो एटीन लिख दिया, प्लस का वाई स्क्वायर तो वाई स्क्वायर लिख दिया। इसके बाद हमने इस क्रम में इन्हें जोड़ा हुआ है, क्यों? देखिए जो सबसे बड़ी घात है उससे पहले रखेंगे, फिर उसके बाद घटते हुए क्रम में लिखते जाएंगे। तो देखिए पहले हमने सेवन एक्स स्क्वायर लिखा, फिर हमने वाई स्क्वायर का पद लिखा। इस तरीके से हम पहले बढ़ते से बड़े से घट घटते हुए क्रम में लिखते जाएंगे। इसके बाद हमने थ्री एक्स वाला लिखा, इसके बाद हमने अचर वाला पद लिखा। इस तरीके से आपको अरेंज करना है। ये आपको अरेंज करना होता है, बड़ी घात से छोटी घात की तरफ चलना होता है, ये आप याद रखना और ये आपको करना होगा। अब जैसे देखिए इसमें जो एग्जाम्पल दिया गया है उसमें देखिए three x square plus two x plus six और यहाँ पे three y square plus two plus two y, इनको भी हमने सजाया गया है। तो देखिए एक्स स्क्वायर का कोई पद है नहीं तो एक्स स्क्वायर लिखा नहीं, टू एक्स का कोई नीचे पद है नहीं तो लिखा नहीं। इसका अचर पद से ये अचर पद मिला दिया इसका, तो यहाँ पे टू अचर पद है और यहाँ पे सिक्स अचर पद है, तो इनको हमने मिला दिया, इनके इनके नीचे लिख दिया। उसके बाद इसके बाई स्क्वायर वाले बाई स्क्वायर का पद लिख दिया और इसमें टू वाई वाला पद लिख दिया। अब देखिए हमें घटाना है, घटाने का मतलब क्या है, इनके नीचे माइनस का साइन लगाना है, तो हमने सबके साथ माइनस का साइन लगा दिया इस तरीके से। अब देखेंगे तो ये तो सेम टू सेम उतर जाएगा क्योंकि इनके नीचे तो कोई घटने के लिए है नहीं, तो ये सेम टू सेम हमने यहाँ पे देखिए उतार दिए हैं। ये देखिए यहाँ सेम टू सेम उतरे हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे यानी जो सिक्स था, सिक्स में से टू चला गया तो फोर बचा तो फोर लिख दिया। फिर ये सब माइनस के बचेंगे क्योंकि माइनस के साथ हमने इनको लिया हुआ है।
इसके बाद इन्हें हमने सही क्रम में लगा दिया, एक्स स्क्वायर का पद पहले ले लिया, फिर वाई स्क्वायर का पद ले लिया, फिर बिना एक्स स्क्वायर वाला एक्स का पद ले लिया, फिर वाई का पद ले लिया, फिर अचर पद ले लिया। इस तरीके से इनको आपको अरेंज करना है। इसके बाद आपके जो ये जो परीक्षा उपयोगी जो प्रश्न है ये भी हम आपको पूरे कराएंगे, डिटेल में कराएंगे, आप भी कर सकते हैं आसानी से, इनमें कुछ नहीं है, ठीक है। आसानी से आप चाहेंगे तो आप कर सकेंगे। इसमें पूछा है कि बताइए सजातीय विजातीय व्यंजकों को छांटिए, तो हमने आपको बता दिया कि सजातीय व्यंजक क्या होते हैं, विजातीय व्यंजक क्या होते हैं, आप आसानी से उन्हें छांट सकते हैं, बता सकते हैं किस तरीके से होते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम आपको इसके बारे में समझाएंगे, सब आपके क्वेश्चनों को कराएंगे। तो ठीक है, ओके। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। Thank you.